तो दोस्तों चलिए आज हम बात करेंगे अमृता सिंह की। ये तो आप सब लोग जानते ही हैं कि अमृता सिंह सैफ़ अली ख़ान की एक्स वाइफ हैं और इस समय सैफ़ अली ख़ान की शादी हो गई है करीना कपूर से और वो दोनों एक साथ रहते हैं और अमृता सिंह अलग रहती हैं। ये तो आप लोग जानते हैं कि दो महिलाओं में कभी भी बहुत अच्छी दोस्ती नहीं होती है और ख़ास तौर पर जब वो दोनों महिलाएँ एक दूसरे की सौतन बन जाएँ तो कहना ही क्या है। आजकल कुछ ऐसा ही ट्रेंड चल गया है। अमृता सिंह और सैफ़ अली ख़ान में क्यों तलाक हुआ था? अमृता सिंह बताती हैं कि उनका सैफ़ अली ख़ान से तलाक हुआ था उनके बाहर औरतों के साथ रिश्ते को लेकर। अमृता सिंह को ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता था, लेकिन सैफ़ अली ख़ान की फ़िल्में हिट होती जा रही थी और वह बहुत ज़्यादा फ्लर्ट करने लगे थे। सब बातों से तंग होकर अमृता सिंह ने सैफ़ अली ख़ान से तलाक ले लिया था। तो आप लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि अमृता सिंह और करीना कपूर कभी नहीं मिली हैं। हालाँकि उन दोनों ने इस बात पर कभी कुछ कहा भी नहीं और ना ही मिलने की इच्छा ज़ाहिर की है। अमृता सिंह और सैफ़ अली ख़ान ने 1991 में शादी कर ली थी और उसके बाद दोनों ने सारा अली ख़ान और इब्राहिम को जन्म दिया। हालाँकि जब इब्राहिम बेहद छोटे थे तभी से दोनों के बीच दूरी आने लगी थी और लड़ाई झगड़े शुरू हो गए थे। देखिए, अमृता सिंह ने शादी के बाद अपने आप को फ़िल्मों से दूर कर लिया था और इन्हीं झगड़ों के चलते हुए सैफ़ अली ख़ान और अमृता ने 2004 में तलाक ले लिया था। अस्सी के दशक में आप लोगों ने एक फ़िल्म देखी होगी बेताब, और वो फ़िल्म बहुत हिट थी और उसमें पहली बार अमृता सिंह ने काम किया था और वह रातों रात इंडस्ट्री पर छा गई थी और उस फ़िल्म ने उन्हें बहुत बड़ा स्टार बना दिया था। और इस तरह उन्होंने कई हिट फ़िल्में दी जिसमें उनका किरदार भी अच्छा था और वो फेमस भी बहुत ज़्यादा हो गई। और शायद आप लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि जब सैफ अली ने शादी की थी अमृता सिंह से तो अमृता सिंह उनसे बारह साल बड़ी थी और उसके बाद जब उन्होंने करीना कपूर से शादी की तो वो उनसे दस साल छोटी हैं। जब सैफ़ अली ख़ान और अमृता सिंह की शादी हुई तो करीना बहुत छोटी थी और वो इन दोनों की शादी में गई थी। अमृता सिंह सैफ़ अली ख़ान की पहली वाइफ हैं और करीना कपूर उनकी दूसरी वाइफ है। तो आइए जानते हैं कि क्या किस्सा था, क्या वजह थी कि इन दोनों में झगड़ा हो गया था। बताती हूँ मैं आप लोगों को। अमृता सिंह ने गुस्से में करीना कपूर को कुछ कह दिया था। बस इसी बात को फिर मीडिया ने तूल दे दिया और बहुत ज़्यादा इस बात के पीछे हंगामा हुआ। और अमृता सिंह का कहना है कि उन्हें सारा के लिए ड्रेस नापसंद करने के लिए आलोचना की जा रही है उनकी, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने खुद अपनी बेटी की पूरी अलमारी तैयार की हुई है। तो हुआ कुछ यूँ था कि करीना कपूर की बर्थडे पार्टी थी और उसमें सारा अली खान को भी जाना था। सारा अली खान जो ड्रेस पहन के गई वो उन्होंने अमृता सिंह से डिस्कस नहीं किया था और वो ड्रेस थोड़ी बोल्ड थी तो अमृता सिंह को वह ड्रेस अच्छी नहीं लगी और उन्होंने गुस्से में सारा अली और करीना कपूर दोनों को ही डांट दिया था, जिसके बाद ये बहुत विवाद बढ़ गया था और इसी विवाद को मीडिया ने काफ़ी तूल देकर इधर से उधर लोगों को हवाबाजी करने का सामान बना दिया था। और अमृता सिंह कहती है कि उन्हें कोई आपत्ति नहीं है किसी भी तरह की ड्रेस कोई पहने, लेकिन उन्हें उस समय अच्छा नहीं लगा था क्योंकि उनकी बेटी उस समय तक ऐसी ड्रेस नहीं पहनती थी तो उन्हें वो ड्रेस अच्छी नहीं लगी थी। और आप लोगों को एक आश्चर्य की बात हम बता दें कि करीना कपूर से जब सैफ अली खान की शादी हो रही थी तो उसके लिए भी अमृता सिंह ने अपने दोनों बच्चे सारा अली खान और इब्राहिम, इन दोनों बच्चों को अपने हाथ से खुद तैयार किया था। उनका ड्रेसअप वगैरह सब अपने आंखों के सामने किया था और ख़ुद अपने हाथों से बच्चों को कपड़े पहनाए थे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि लोग सोचें कि अमृता सिंह जो है, अमृता सिंह को ये सब कुछ बुरा लग रहा है इसलिए वो उल्टा सीधा बोल रही हैं, और ना ही इन लोगों में फिर कभी खुलकर कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है करीना कपूर और अमृता सिंह में। करीना कपूर ने करण जौहर के chat show coffee with Karan में अपनी निजी ज़िंदगी को लेकर कुछ बयान दिए थे। इस शो के दौरान करीना कपूर से अमृता सिंह के बारे में पूछा गया था, जिस पर करीना कपूर ने जवाब देते हुए कहा था कि वह कभी उनसे नहीं ले मिली हैं, लेकिन उनसे मेरे मन में, उनके लिए मेरे मन में बहुत ज़्यादा सम्मान है। उन्होंने कहा था कि हम भले ही कभी ना मिले हों, लेकिन मैं सैफ अली खान से उनके तलाक होने के कई साल बाद मिली। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो। और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। चलिए आपसे मिलते हैं कुछ समय बाद अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।